Hello everyone, welcome to logicpathshala channel. आज हम करेंगे famous festivals in India. इस लेक्चर में से आपको पेपर में एक या दो क्वेश्चंस देखने को मिल ही जाते हैं और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस लेक्चर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया जाएगा। So let's begin the session. तो पहला क्या पूछा गया है, उगादी जो आपका फेस्टिवल है ये कहाँ सेलिब्रेट किया जाता है? तो ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आंध्र प्रदेश में। इसे हम कैसे याद करेंगे? आंध्रा से हम करेंगे आंधी और ये करेंगे हम गाड़ी। तो ज-, अगर आप गाड़ी में जा रहे हो और आंधी आ जाए तो आप क्या होते हो? सेफ होते हो। Second one is Brahmotsavam is celebrated in which state? तो ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो ये आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका अंद-, इसका आंसर भी आपका है आंध्र प्रदेश। तो इसको हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे जब हमारी लाइफ में आंधी तूफान आए तो हमें कौन बचाते हैं? ब्रह्मा जी। तो इसको हम ऐसे याद करेंगे। Third one is Monpa festival is celebrated in which state? तो जो आपका मोनपा त्यौहार है ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका कहाँ पे? अरुणाचल प्रदेश में। आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये आपका रहेगा, ये जो आपका मनाया जाता है मोनमा, मोनपा फेस्टिवल, तो ये आपका तवांग डिस्ट्रिक्ट जो है आपके अरुणाचल प्रदेश, वहाँ की जो ट्राइब्स है वो इसे मनाती हैं, ठीक है। Fourth one is Mopin is celebrated in which state? तो जो आपका मोपिन त्यौहार है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो ये भी आपको देखने को मिलेगा अरुणाचल प्रदेश में। तो इसका आंसर भी आपका अरुणाचल प्रदेश है। और जो मोपिन फेस्टिवल है ये मनाया जाता है किसके लिए? ये एक तरह का आपका एग्रीकल्चरल फेस्टिवल है। और इसमें क्या है, कौन मनाता है? ये है आपकी गालो जो ट्राइब्स हैं अरुणाचल प्रदेश की, वह इसको सेलिब्रेट करती हैं। Question number is fifth is Ambubachi is celebrated in which state? तो जो आपका अम्बुबाची फेस्टिवल है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो ये हमने पहले भी किया था, मैंने आपको बताया था कामाख्या टेम्पल, जब हमने टेम्पल्स वाली सीरीज़ की थी। तो कामाख्या टेम्पल आपका कहाँ पे देखने को मिलता है? असम में। और ये है आपका कामाख्या टेम्पल और यहीं पे आपका सेलिब्रेट किया जाता है अम्बुबाची फेस्टिवल। और ये बहुत फेमस है और पेपर में बहुत बार पूछा भी गया है। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? बच्चे से। तो बच्चे को क्या होती है? आस होती है। तो बच्चे को हर किसी से आस होती है, तो इसका आंसर रहेगा आपका option number C. Question number six is Bhogali Bihu is celebrated in which state? तो जैसे कि आपका जो बिहू है, बिहू इज़ फेमस कहाँ पे आपका? असम में, ठीक है। तो असम में जो बिहू है ये तीन बार मनाया जाता है, तो साल में ये तीन बार मनाया जाता है। तो उनमें से एक है आपका भोगाली बिहू, तो ये है आपका असम में। तो जहाँ भी आपका बिहू होगा वो आपका कहाँ पे होगा? असम में।
Question number seventh is Chhath Puja is celebrated in which state? तो ये आपकी रिसेंटली सेलिब्रेट की गई थी, तो ये आपकी कहाँ मनाई जाती है? तो ये बेसिकली आपकी अलग-अलग स्टेट्स में मनाई जाती है, लेकिन इसमें से आपकी दिखेगी कहाँ पे? बिहार में, ठीक है। तो इसका आंसर रहेगा आपका बिहार। और इसमें हम किसकी पूजा करते हैं? आपके सूर्य देवता की, ठीक है। Question number eight is Hemis festival is celebrated in which state? तो जो आपका हेमिस उत्सव है ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो हमने ये पहले जो सीरीज़ करी थी उसमें मैंने आपको बताया था हेमिस को कैसे याद करना है। हे मिस लड़ मत, है ना, हे करते हैं ना, हे मिस लड़की को बोल रहे हैं लड़ मत, तो ये आपका रहेगा लद्दाख में। तो इसका आंसर है आपका option number A. Question number nine is sunburn festival is celebrated in which state? तो जो आपका सनबर्न उत्सव है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा गोवा में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? जब भी आप गोवा जाते हो तो वहाँ पे क्या हो जाता है, आपको सनबर्न हो जाता है। तो ये है आपका Goa. Question number ten is Mando is celebrated in which state? तो जो आपका मांडो है ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो हर किसी का मन क्या होता है कहाँ जाने का? गोवा में। तो ये मनाया जाता है आपका गोवा में। Question number eleventh is Kutch Utsav is celebrated in which state? तो जैसे कि यहाँ पे कच्छ है तो ये आपको पता चल जाएगा कि ये है आपका गुजरात में, क्योंकि कच्छ आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? गुजरात में। Question number twelfth is Uttarayan is celebrated in which state? तो जो आपका उत्तरायण उत्सव है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो ये आपका एक तरह का, जैसे ये देखिए काइट्स उड़ाई जाती हैं इसमें, तो ये आपको देखने को मिलेगा गुजरात में। इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे उत्तर से। तो कुछ बच्चे रात को पढ़ते हैं, कुछ दिन में पढ़ते हैं, तो कुछ बच्चे रात को उत्तर निकालते हैं और कुछ दिन में निकालते हैं, तो इसको हम ऐसे याद करेंगे, ठीक है। Question number twelve thirteenth is Raag Tumni is celebrated in which state? तो जो आपका राग तुमनी उत्सव है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? आपके पास चार ऑप्शन है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो ये आपको देखने को मिलेगा हिमाचल प्रदेश में। तो ये है आपका option number A, that is Himachal Pradesh. Question number fourteen is Gochi festival is celebrated in which state? तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इमेज लगाई है, तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? हिमाचल में। तो गोची फेस्टिवल भी आपका हिमाचल में देखने को मिलता है। और कहाँ पे देखने को मिलता है? ये आपका लाहौल स्पीति रीजन है जो हिमाचल का, वहाँ पे। Question number fifteen is Bahu Mela is celebrated in which state? तो जो आपका बाहू मेला है ये कहाँ पे देखने को मिलता है? तो ये देखने को मिलता है आपका option number D, that is Jammu and Kashmir में। Question number sixteen is Har Navami festival is celebrated in which state? तो ये कौन से राज्य में देखने को मिलेगा आपको? तो ये देखने को मिलेगा आपको जम्मू एंड कश्मीर में।
Question number seventeen is Karam Utsav is celebrated in which state? तो ये आपको झारखंड में देखने को मिलेगा और कुछ और स्टेट्स में भी है। तो इसे हम कैसे करेंगे? करम। तो करम, अगर आप अच्छा कर्म करोगे तो आपकी कोई भी आपको झाड़ेगा नहीं, मतलब कोई भी आपको डांटेगा नहीं। Question number eighteen is Rohini festival is celebrated in which state? तो ये भी आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? झारखंड में। इसे कैसे याद करेंगे? रो, रोने से। तो अगर आप, आप कब रोते हो? जब आपको कोई डांट लगाए या आपको कोई झाड़े, तो ये रहेगा आपका क्या? झारखंड। तो अब करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उगादी फेस्टिवल, ये हमने पहले भी करा था। तो जो आपका उगादी फेस्टिवल है, जैसे मैंने पहले बताया था आंध्र प्रदेश में है, तो ये आपको कर्नाटक में भी देखने को मिलता है। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। तो ये रहेगा। अब इसको कैसे याद करेंगे? गाड़ी में किया था ना हमने याद पहले वाले में, तो इसमें भी हम गाड़ी से ही याद करेंगे। जिसके पास गाड़ी होती है वह बहुत क्या करता है? नाटक करता है। ठीक है। Question number twentieth is Mysore Dussehra is celebrated in which state? तो जो आपका मैसूर दशहरा है ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आपका कर्नाटक में। तो मैसूर से पता चल रहा है कि मैसूर कहाँ पे है आपका? कर्नाटक में। ठीक है। Question number twenty one is Onam is celebrated in which state? तो ओनम जो त्यौहार है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो ये तो आप सभी को पता होना चाहिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फेमस फेस्टिवल है। तो ये आपको देखने को मिलेगा केरल में। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। और ये कौन सा आपका सीज़न होता है? जब आपका हार्वेस्टिंग का टाइम होता है उस टाइम पे ये केरल में ओनम सेलिब्रेट किया जाता है। Question number twenty two is long Lok Rang Utsav is celebrated in which state? तो लोक रंग जो उत्सव है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश में। इसे हम कैसे याद करेंगे? लोगों के जो रंग है वह कब देखने को मिलते हैं? जब आप मध्यम की उम्र में पहुंच जाते हो तो आपको पता चल जाता है कि यह इंसान कैसा है। Question number twenty third is Khajuraho festival is celebrated in which state? तो खजुराहो त्यौहार है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो हमने ये पहले भी किया था, खजुराहो के बारे में हमने पढ़ा था, तो इसको हमने याद किया था राह से। तो जब आप मध्यम उम्र में पहुंच जाते हो तो आपको आपका राह भी क्लियर हो जाता है। ठीक है, तो इसको हम ऐसे याद करेंगे। Question number twenty fourth is Nongkrem त्यौहार जो है ये कौन से राज्य में मनाया जाता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे? Option number A that is Meghalaya में। तो इसे हम याद करेंगे, मेघा नाम की एक लड़की है, उसे हमने कहाँ भेजा है? वन में। तो मैंने वन को डब्ल्यू से क्यों लिखा है ये मैं आपको नेक्स्ट पीपीटी में बताऊंगी। तो हमने उसको कहा, वैसे वन होता है आपका वी ए एन, तो उसको हमने भेजा है वन में, लेकिन उसने वन में जाने के लिए क्या कर दिया है? मना कर दिया है, नो कर दिया है। तो इसको हम ऐसे याद करेंगे, मेघा ने क्या कर दिया है? नो कर दिया है। किसके लिए? वन के लिए। तो वह वन में नहीं जाना चाहती, तो इसको हम ऐसे याद करेंगे।
और ये देख लिए, ये देखिए, ये था आपका ट्वेंटी फिफ्थ, इसमें पूछा गया है Wangala is celebrated in which state. तो ये मैंने वन जो था इसको लिंक किया था पिछली स्लाइड में, क्योंकि जो ये आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे देखने को मिलेगा, मेघालय में। तो मेघा ने मना किया है वन में जाने के लिए, तो वो नो किया था और वो नो को हमने लिंक किया था नोंगक्रेम फेस्टिवल से। तो वंगला और जो नोंगक्रेम फेस्टिवल है ये आपको देखने को मिलेगा मेघालय में, ठीक है। और एक चीज़ और, पेपर में ये पूछा जाता है कि द हंड्रेड ड्रम्स फेस्टिवल किसे कहा जाता है, तो वह आपको इसी फेस्टिवल को कहा जाता है आपका the hundred drums festival, Wangala festival को। ये देखिए, ये ड्रम्स बजा रहे हैं ना। Question number twenty six is Gudi Padwa किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह आपको देखने को मिलेगा महाराष्ट्र में। इसको हम कैसे याद रखेंगे? पढ़ने से। हमारे राष्ट्र के हर इंसान को क्या करना चाहिए? पढ़ना चाहिए, ठीक है। Question number twenty seven is Ganesh Utsav is celebrated in which state? तो ये तो हम सभी को पता है कि जो गणेश उत्सव है ये सबसे ज़्यादा कहाँ मनाया जाता है आपका? महाराष्ट्र में। तो इसका आंसर रहेगा option number D. Question number twenty eight is Yaoshang is celebrated in which state? तो जो आपका योशांग है ये किस राज्य में देखने को मिलता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा option number A that is Manipur में। और जो ये आपका फेस्टिवल है इसको हम कैसे याद करेंगे? इसको हम करेंगे मतलब यश से याद कर लीजिए। अगर आपके पास मनी हो तो हम बड़ा, अगर हम यहाँ से ओ को एलिमिनेट करते हैं तो ये बनता है यश, तो हमें बड़ी खुशी होती है। मनी हो तो हर किसी को खुशी होती है, तो इसे हम ऐसे याद करेंगे। Question number twenty nine is Chawngkut किस राज्य में मनाया जाता है? तो जो आपका चवंगकुट फेस्टिवल है ये कहाँ मनाया जाता है? आपके पास चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो ये मनाया जाता है आपका कहाँ पे? Option number C that is Manipur में। तो इसका आंसर रहेगा option number C. Now moving to question number thirty, चाप चाप चरकुट महोत्सव ये आपका कहाँ मनाया जाता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा मिजोरम में। इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम चार से याद करेंगे। हमें चारों तरफ कौन दिखता है? हमें राम भगवान जी, तो इसे हम ऐसे याद करेंगे, ठीक है। Question number thirty one is Hornbill festival is celebrated in which state? तो जो हॉर्नबिल फेस्टिवल है ये कहाँ देखने को मिलता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा नागालैंड में। इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे बिल। तो आपका जो बिल के अंदर कौन रहता है? आपका नाग रहता है, तो ये रहेगा आपका नागालैंड में। और ये बहुत बार पेपर में पूछा भी गया है hornbill festival. Question number thirty two is Moatsu festival is celebrated in which state? तो ये आपका कौन से राज्य में मनाया जाता है? आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर भी आपका रहेगा नागालैंड। और इसके बारे में मैं आपको बताती हूँ इसे हम कैसे याद करेंगे। इसे हम याद करेंगे मौत से। तो मौत, मौत कब आती है? अगर आपको नाग डस ले तो मौत आ जाएगी, तो इसको हम ऐसे याद करेंगे, ठीक है। Question number thirty third is Rath Yatra is celebrated in which state? तो जो रथ यात्रा है ये कौन से राज्य में मनाई जाती है? तो ये मैंने आपको बताया था, एक हमने किया था ना जगन्नाथ पुरी, तो वहाँ पे रथ यात्रा निकालते हैं, तो मैंने कहा था जग के नाथ सबको क्या दिखाते हैं? दिशा। तो ये है आपका उड़ीसा में मनाया जाता है। Question number thirty fourth is Nuakhai festival is celebrated in which state? तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा उड़ीसा में। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। और नुहाई जो आपका नु, नुखाही फेस्टिवल है, इसमें जो नुआ का मतलब होता है न्यू और खाई का मतलब क्या होता है? फूड। तो ये आपका नुकाही फेस्टिवल उड़ीसा में देखने को मिलता है। So Lohri festival is very is a very famous festival. तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? पंजाब में। तो इसका आंसर रहेगा option number B. Question number thirty six is Ahiya Utsav आपका कहाँ पे मनाया जाता है? तो अहिया फेस्टिवल कौन से राज्य में देखने को मिलेगा आपको? तो इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर बी, जो कि आपका क्या है? मेघालय है। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? हम जब मेघालय में आपके बड़ी ज़्यादा बारिश होती है ना, तो उसको देख के क्या होता है, हमें, हम कहते हैं ना वाह आह क्या मज़ा आ गया। तो ये आपको मिलेगा मेघालय में देखने को, ठीक है। खुश हो जाते हैं ना उसको देख के बारिश को, तो इसको हम ऐसे याद करेंगे। Question number thirty seven is Gangaur festival is celebrated in which state? तो गंगौर आपको कौन से राज्य में देखने को मिलता है? तो ये आपको देखने को मिलता है राजस्थान में। तो इसका आंसर रहेगा option number B. Question number thirty eight is Losar जो आपका फेस्टिवल है ये कौन से राज्य में देखने को मिलेगा? तो ये है आपका सिक्किम में। इसको हम कैसे याद करेंगे? इसको हम करेंगे लोस, लोस से याद। तो अगर हमें लोस हो तो हम क्या फील करते हैं? सिक फील करते हैं। तो इसको हम ऐसे याद करेंगे। लोसर फेस्टिवल है आपका कहाँ पे? सिक्किम में। Question number thirty nine is Saga Dawa is celebrated in which state? तो ये कौन से राज्य में देखा जाता है? तो ये आपको देखने को मिलेगा सिक्किम में। इसे हम कैसे याद करेंगे? दवा से। तो दवा कब खानी पड़ती है? जब आप क्या होते हो? सिक। तो जब आप होते हो सिक उस टाइम पे आप खाते हो दवा, और इसको हम ऐसे याद करेंगे, ठीक है।
Question number fortieth is Pongal is celebrated in which state. तो पोंगल भी आपका बहुत ज़्यादा फेमस फेस्टिवल है, तो ये आपको देखने को मिलता है तमिलनाडु में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option number B. Question number forty one is Natyanjali festival is celebrated in which state. तो जो आपका नट, ये आपका नटचली फेस्टिवल है, ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? तो नत्यांजलि देखने को मिलेगा आपको तमिलनाडु में। तो इसका आंसर रहेगा option number B. Question number forty two is Bathukamma is celebrated in which state. तो यह आपको देखने को मिलता है तेलंगाना में। इसे हम कैसे याद करेंगे? बात से। तो जब भी हम नहाते हैं तो हम क्या अपने ऑयलिंग तेल लगाते हैं, तो ये है आपका बथुकम्मा फेस्टिवल कहाँ पे? तेलंगाना में। इसे हम ऐसे याद करेंगे। Question number forty third is Kharchi Puja is celebrated in which state. तो खर्ची पूजा आपका मनाया जाता है त्रिपुरा में। तो इसे हम कैसे याद करेंगे? खर्चे से। तो जब हम खर्चा, पैसे खर्चते हैं तो हम क्या करते हैं, हम सोचते हैं चलो थोड़ी सी अमाउंट रह गई है, हम इसे भी खर्च देते हैं, तो हम पूरा का पूरा खर्चा कर देते हैं। तो ये रहेगा त्रिपुरा और यहाँ पे आप रखेंगे खर्ची को याद। Question number forty fourth is Bonalu is celebrated in which state. तो जो आपका बोनालू सेलिब्रेट किया जाता है कौन से राज्य में? तेलंगाना में। तो इसे भी हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद कर लेते हैं बोन से। तो बोन्स के ऊपर क्या लगाते हैं हम? तेल लगाते हैं। तो इसको आप ऐसे याद कर लीजिए। Question number forty five is Durga Puja is celebrated in which state. तो यह भी बहुत ज़्यादा फेमस है, तो यह आपका देखने को मिलेगा वेस्ट बंगाल में। और वैसे मैंने आपको बताया था कि जो दुर्गा माता है वो सबका क्या चाहती हैं? बेस्ट चाहती हैं। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हैं। Question number forty six is Ganga Dussehra is celebrated in which state. तो ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? तो ये देखने को मिलेगा उत्तराखंड में। और आप मुझे कमेंट बॉक्स में यह बताएंगे कि जो आपकी कौन सी दो रिवर्स मीट करती हैं और कौन से पॉइंट पे मीट करती हैं, प्रयाग में कौन से मीट करती हैं, फिर आपकी गंगा बहती हैं। ये दो रिवर्स का नाम बताएंगे और इस पॉइंट का, इस प्रयाग का नाम बताएंगे, ठीक है। Question number forty seven is Ganga Mahotsav is celebrated in which state. तो जो आपका गंगा महोत्सव है ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है आपका यूपी में। तो इसका आंसर रहेगा आपका option number eight. Question number forty eight is Kala Ghoda जो कला उत्सव है ये कौन से राज्य में मनाई जाती है? तो ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में भी थी। तो ये आपको देखने को मिलेगी कहाँ पे? मुंबई में, महाराष्ट्र में। Question number forty nine is Deccan festival is celebrated in which state. तो आपने ये बताना है कि जो आपका दक्कन महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है। आपके पास चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए।
तो इसका आंसर रहेगा आपका Andhra Pradesh, option number C। इसे हम कैसे याद करेंगे? इसे हम याद करेंगे कैन. जो कैन नहीं आता ड्रिंक्स पीने वाला, उससे हम इसको याद कर लेंगे और उसको पीने के बाद आप अंदर से क्या फील करते हो? बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक। तो अंदर से आप एनर्जी मतलब फील करते हो, तो इसको हम ऐसे याद कर लेंगे कैन और यहाँ पे अंदर से, ठीक है, Andhra. Question number fiftieth is Dehing Patkai is celebrated in which state? तो देहिंग पटकाई आपका किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मैंने आपको पहले भी बताया था देहिंग पटकाई के बारे में। इसको हमने कैसे याद किया था? हींग से। तो जो हींग है, ऐसे कहा, ऐसे कहा जाता है कि हींग खाने से आपके स्टमक को रिलीफ मिलता है। तो आप, आपको क्या होती है? आस होती है कि आपका जो स्टमक है वह ठीक हो जाएगा। तो इसको हम करेंगे हींग और हमें क्या होती है? आस होती है कि हमारा जो स्टमक है वह ठीक हो जाएगा। तो देहिंग पटकाई आपको देखने को मिलेगा कहाँ पे? असम में। अब हम कर लेते हैं आज के क्वेश्चंस। इसका आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर आंसर करें। पहला क्वेश्चन आपका ये है, which is the closest planet to the sun? Second question is, which is the brightest and hottest planet planet in the solar system? Question number third is, largest moon in the solar system कौन सा है? So well, thank you so much for watching this session. I hope आपको ये Tricks अच्छी लगी हो। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना।